Hello friends, welcome back to live life with Praneet and family. आज की जो रेसिपी है वो बच्चों के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। जिनके बच्चे दाल नहीं खाते हैं उनको ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करना चाहिए। ये मैंने वन कटोरी जो है वो chana dal लिया हुआ है। आप कोई सा भी दाल ले सकते हैं। इसको मैंने धो के साफ़ कर लिया है। अब इसको मैंने कुकर में डाल दिया है और जिस कटोरी का मेज़रमेंट से मैंने दाल लिया था उसी के मेज़रमेंट से ही मैं इसमें पानी ऐड करूँगी। ज़्यादा पानी हमें ऐड नहीं करना है। और ये अदरक है, एक इंच से थोड़ा सा ज़्यादा है ये अदरक, तो मैं उसको काट करके इसी में ही डाल दूँगी। इसको साथ दाल के साथ में ही उसको बॉयल करेंगे हम। इसको बहुत ज़्यादा बॉयल नहीं करना है हमें दाल को। तो इसमें मैंने नमक और थोड़ा सा हल्दी डाल दिया है, बस इसमें इतना ही डालेंगे। अब हम लोग इसको फ्लेम पे चढ़ा देंगे, गैस पे चढ़ा देंगे और इसको हाई फ्लेम पे दो सीटी आने तक इसको हम पकाएंगे। हमें इसको गलाना नहीं है, बस ये थोड़ा सा बॉयल हो जाए उतना ही हमें इसको पकाना है। अब हम इसके लिए जो आटा लगेगा तब तक ये जब तक ये होता है तब तक हम आटा रेडी कर लेते हैं। ये मैंने आटा लिया हुआ था, उसमें नमक और थोड़ा सा ये अजवाइन है जिसको मैंने क्रश करके डाल दिया है। अब मैं इसमें थोड़ा सा oil ऐड करूँगी। टू स्पून ऐड किया है मैंने oil. ये मैंने छोटा चम्मच लिया हुआ था इसलिए मैंने फोर टाइम्स डाला है। इसको थोड़ा सा पहले मिक्स कर लेंगे अच्छे से, उसके बाद थोड़ा थोड़ा पानी डालकर हमें इसका आटा गूंथना है। इसका आटा ना हमें बहुत ज़्यादा सख्त करना है ना बहुत ज़्यादा नरम, मीडियम आटा गूंथना है हमें इसका, ना कि ज़्यादा सॉफ्ट ना कि ज़्यादा हार्ड। तो इसी तरह से ही आटा हम लगा लेंगे। इसमें थोड़ा सा आटा गूंथने के बाद थोड़ा सा हल्का सा oil मसाज करके इसको हम बस बहुत ज़्यादा गूंथना नहीं है इसको डाल के, बस थोड़ा थोड़ा सा ऊपर से चला देने के बाद इसको कवर करके हम रख लेते हैं। देख लेते हैं अब हम लोग का दाल जो है वो भी सीटी लग चुका है। तो ये मैंने दाल को लगा लिया और देखिए ये साबुत साबुत ही है, हमें इसको बहुत ज़्यादा बॉयल नहीं करना था, बस थोड़ा सा ये गल जाए बस उतना ही। दाल को अच्छे से ठंडा होने के बाद ही हम इसको रेडी करेंगे। इसमें मैंने एक चम्मच जीरा, तीन मिर्च, थोड़ा सा नमक डाल के इसको हम अच्छे से एकदम स्मूथ पीस लेंगे। पानी नहीं ऐड करना है हमें, इसको ड्राई ड्राई ही पीसना है। अब इसमें पानी बिल्कुल भी ना डालें, नहीं तो ये बनेगा नहीं ठीक से। और ये जो हमारा आटा है वो भी रेडी हो चुका है। इसको फिर से एक बार नीड कर लेते हैं। और इसकी मैंने छः लोइयाँ बनाई थी, मैंने उसी अकॉर्डिंग आटा लिया था क्योंकि मुझे छः पराठे बनाने थे और दाल भी मैंने उसी अकॉर्डिंग ही लिया था। आप जितना क्वांटिटी में बनाना चाहते हैं उसको बढ़ा सकते हैं। और मैंने जो ये दाल बनाया हुआ था देखिए इसको भी मैं छः पार्ट में डिवाइड कर लूँगी ताकि सारे पराठों में जो है वो इक्वली डिवाइड हो जाए। अब इसको बनाना कैसे है, थोड़ा सा आटा मैंने स्प्रेड कर लिया है अपने चकले पे और इसको जैसे आलू के पराठे में हम लोग फील करते हैं उसी तरह से ही फील करना है। और जिनको फील नहीं करना आता है वो इस तरह से भी फील कर सकते हैं। साइड साइड में दबा के फिर उसको घुमा देना है और इसको हम बढ़िया से बीच से प्रेस करते हुए चारों तरफ इसका जो मिक्सचर है उसको फैला देंगे और हाथ से दबाते हुए इसको चारों तरफ में फैलाना है, नहीं तो ये जो बीच में जो हवा भरा हुआ रहता है उसको निकालना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो वो फट जाएगा। और उसके बाद फिर इसको हम रोल करके सेंक लेंगे। और देखिए ये बन के रेडी हो चुका है और, और ये पूरा सा चारों तरफ से जो है दाल इसके अंदर में भरा हुआ है। आप इसको ज़रूर ट्राई करें अपने किचन में। ये बच्चों के लिए बहुत ही हेल्दी होता है। आप इसको नाश्ते में या फिर डिनर में ले सकते हैं। इसमें प्रोटीन से भरा हुआ ये पराठा है, क्योंकि इसमें हम दाल ऐड किया है, हमने इसमें दाल से बना हुआ है, तो ये बच्चों के हेल्थ के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। आप इसे ज़रूर ट्राई करें। जिनके बच्चे दाल नहीं खाते हैं आप उनको इस तरह से बना के दे सकते हैं। आप कोई भी दाल यूज कर सकते हैं। इसमें मैंने chana dal लिया है, आप कोई सा भी दाल ले सकते हैं। बस उसको बॉयल नहीं करना है, बहुत ज़्यादा साबुत साबुत ही रखना है ताकि हमें उसको पीसने में आसानी हो। और ये मेरा पराठा बनके रेडी है। देखिए वो कैसे कितना अच्छे से फूल रहा है। और मैं बहुत ज़्यादा oil नहीं लगा रही हूँ इसमें। आप चाहे तो इसमें घी भी लगा सकते हैं। आप इसको किसी भी ग्रेवी के साथ, चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं। आप ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करें और आपको ये रेसिपी कैसे लगी आप ज़रूर मुझे बताइएगा कमेंट करके। अगर आप हमारे channel पे नए हैं या फिर अभी तक आपने हमें subscribe नहीं किया है तो जल्दी से रेड वाला बटन जो subscribe का होता है वो प्रेस कर लें और उसके प्रेस करने के बाद जो बेल का आइकन आता है उसमें ऑल का ऑप्शन में भी प्रेस कर दें ताकि मैं आगे से जो भी वीडियोस डालूँ वो आप तक तुरंत पहुँच जाए। ये मैंने दूसरी लोई भी फील कर ली है। अब इसको बीच से सेंटर से दबाते हुए हम इसको फैलाएंगे और उसके बाद इसको इस तरह से देखिए ये साइड साइड में जो फूले फूले दिख रहे हैं इसको हमें एकदम से बराबर कर लेना है। और देखिए ये इधर, ये देखिए इस तरह से दिख रहा है ना, इस तरह इन सबको हमें ऐसे दबा दबा के सबको हवा जो इसका है उसको निकाल लेना है। और ये सब तो हवा निकल चुका है, आप देख रहे हैं। अब इसको अच्छे से रोल कर लेंगे ताकि बराबर से चारों तरफ जो है दाल वो फैल जाए। अब ये बन के रेडी है। अब इसको भी हम सेंक लेंगे और इसी तरह से ही सारे पराठे बना लेंगे। आप ज़रूर ट्राई करें, बहुत ही अच्छा लगेगा आपको भी ये रेसिपी खाने के बाद। आप खाइए, अपनों को खिलाइए, अपने बच्चों को खिलाइए।
oil डालने के बाद ये सब पराठे कितने अच्छे से फूल रहे हैं। तो इसी तरह से ही सारे पराठे बना लेने हैं हमें। जितना भी मैंने बनाया था मैं सबको इसी तरह से ही सेंक लूँगी। और ये हमारा मैंने सारे पराठे बना के रेडी कर लिए हैं। मैं इस बाकी रेसिपीज़ की लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, आप उन्हें ज़रूर चेक करिए। और मेरे सारे वीडियोस मैंने प्लेलिस्ट में ऐड किए हुए हैं कैटेगरी वाइज, आप उन्हें भी जाकर चेक कर सकते हैं। ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक आप इस रेसिपी को एंजॉय करिए। मैं रेगुलर वीडियोस नहीं डाल पा रही हूँ क्योंकि मेरे बच्चे का भी क्लासेस स्टार्ट हो चुके हैं, समर वेकेशन ख़त्म हो चुका है, तो इसलिए मैं हर अल्टरनेट डेज़ पे रेसिपी डालूँगी। Thank you so much for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में।